हलो दोस्तो मेरा नाम है दॉक्टर नितीन मस्के आप डर्मेटालोजिस्ट, कॉस्मेटालोजिस्ट एंड हेर ट्रास्पांट सर्जन एड अर्बन स्कीनर हेर क्लिनिक पुने आज हम बात करने वाले हैं एक वेंडर ड्रॉग के बारे में विटामिन सी, विटामिन सी टाबलेट फर्म में आता है और सिर्म फर्म में आता है विटामिन से एक वंडर ड्रॉग है जिसके कारण हम हमारे चेहरे के उपर होने वाले जो भी काले दाग है, पिग्मेंटेशन है उसको अच्छे से कंट्रोल कर सकते हैं तो अब हम देखते हैं कि विटामिन सी का active ingredient क्या है उसको हम कैसे यूज कर सकते हैं और वो कों से concentration में वालेबल है यह लास्कॉर्나भिक ऍंः tasted एक इंग्रिडियंट है जो की विटामिन सी सेर्म का active and the stable form में आता है इसे हम मार्केट में देखा गया है आपके routine practice में retinal serum है, तो हमें routine serum जो है, नाइट टाइम यूज करना चाहिए और vitamin C serum है, वो हमें morning time यूज करना चाहिए vitamin C serum के जादा ऐसे कुछ side effect नहीं है, लेकिन कई बार देखा गया है, कि जिन patients की skin जादा dry है, dehydrated है, इन patients में हमें vitamin C serum avoid करना चाहिए बिकाज आप vitamin C serum देरी chances कि उनमें थोड़ा सा irritation हो सकता है, अगर इन patients में जादा pigmentation है, उनको भी इच्छा है कि हमारा pigmentation भी कम होना चाहिए तो first हमें 5% का vitamin C serum आता है, first हमें वो start करना चाहिए नौर्मली, first हमें patch test करना चाहिए, चहरे के उपर एक छोटा सा patch में vitamin C serum ट्राय करना चाहिए अगर वो suit होता है, तो 5% के साथ हम start कर सकते हैं और धीरे धीरे वो percentage बढ़ा सकते हैं तो आज हमने देखा कि vitamin C serum के benefits क्या है, किन-किन patients में हम उसको use कर सकते हैं, उसको form क्या है, उसका active ingredient क्या है और किन patients में हमें वो avoid करना चाहिए तो इस topic related आपको कोई भी doubts हो, questions हो या skin related कोई doubts हो तो हमें नीचे comments में पूछ सकते हैं, हम try करेंगे आपके doubts जो है अच्छे से स्वाल हो सके और आपकी skin अच्छे healthy और maintain रहे, thank you very much